ओम शांति। आज सत शिक्षक अपनी श्रेष्ठ शिक्षा धारण करने वाले गॉडली स्टूडेंट्स से मिलन मनाने के लिए आए। हमारे चारों सब्जेक्ट्स का स्पष्टीकरण हम बच्चों को दिया और साथ ही साथ यह भी स्पष्ट किया कि कैसे हम ज्ञान और योग को स्वरूप में लाकर नंबर वन बन सकते हैं। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 23 अक्टूबर 2022 के बाप दादा के अव्यक्त रूप से चले हुए महावाक्यों को। आज की मुरली का सार है, नंबर वन बनना है तो ज्ञान और योग को स्वरूप में लाओ। आज की मुरली के अनुसार हम बच्चों के टाइटल्स इस प्रकार हैं। हिम्मतवान, श्रेष्ठ आत्मा, मास्टर दाता, संपन्न मूर्ति, सच्चे दीपक, जागती ज्योत, सदा खुश नसीब, गॉडली स्टूडेंट, ज्ञानी तू आत्मा, योगी तू आत्मा, निरंतर सेवाधारी, मास्टर सर्वशक्तिवान, दिव्य गुण स्वरूप आत्मा, मास्टर विश्व कल्याणकारी। एक क्या क्या है? लक्ष्य, पढ़ाई, पढ़ाने वाला, सबका सुनना, नंबर वन, रोज की पढ़ाई का पाठ, ब्राह्मण जीवन के लिए संसार। ज्ञान की मूल सब्जेक्ट्स के दो शब्द कौन से हैं? रचता और रचना की पढ़ाई। रचयिता और रचना के विषय में बाप दादा ने आज क्या बताया? रचयिता है परमात्मा का परिचय। बाप दादा ने रचयिता और रचना के विषय में हमें क्या स्पष्ट किया? रचयिता, परमात्म परिचय, परमात्मा के साथ संबंध। रचना, मैं श्रेष्ठ आत्मा हूँ, मेरा इस बेहद के ड्रामा में सारे कल्प में क्या क्या पार्ट है। सदा किस बात को स्मृति में रखना है? हम खुशी के खजाने के मालिक हैं। क्या होने से क्या होता है? खजाना याद रहने से नशा चढ़ता, ज्ञानी योगी की नेचर होने से धारणा नेचुरल होती, अनुभूतियों को खजाना संपन्न होने से क्या होने से क्या होता है? खजाना याद रहने से नशा चढ़ता, ज्ञानी योगी की नेचर होने से धारणा नेचुरल होती, अनुभूतियों का खजाना संपन्न होने से स्वतः ही मास्टर दाता बन जाते, ज्ञानी योगी जीवन में रहने से ज्ञान और योग संपन्न हर कर्म नेचुरल होते, दातापन के संस्कार होने से सेवा का सब्जेक्ट प्रैक्टिकल में सरल हो जाता।
Aaj ki Murli के अनुसार शब्दों के अर्थ इस प्रकार हैं। मुरली अर्थात पाठ, दाता अर्थात सेवाधारी, पढ़ाई अर्थात स्वरूप बनना, जीवन अर्थात निरंतर सदा, धारणा करना अर्थात ज्ञान को स्वरूप में लाना, योगी जीवन अर्थात योगी की ओरिजिनल नेचर, ज्ञान योग मूल नेचर बन जाना अर्थात ज्ञानी योगी जीवन, दीपावली मुबारक अर्थात मालामाल संपन्न बनने की मुबारक, ज्ञान योग संपन्न नेचुरल कर्म अर्थात ज्ञान योग को नेचर बनाना, स्थिति नीचे ऊपर होना अर्थात बार बार पुरुषार्थ में मेहनत करना, चक्कर लगाना अर्थात किसी न किसी माया के रूप से टक्कर खाना, तीनों सब्जेक्ट्स की स्वतः और स्वाभाविक अनुभूति करना अर्थात सहज ज्ञानी, सहज योगी, सहज धारणा मूर्त। पुरुषार्थ में मेहनत करने का कारण क्या है? पढ़ाई को स्वरूप में नहीं लाया, पढ़ाई को जीवन में मूल संस्कार के रूप में नहीं लाया। खुशनसीब आत्माओं की निशानी क्या है? उनके चेहरे और चलन से सदा खुशी की झलक दिखाई देती है। आज बाप दादा ने किन बच्चों को याद प्यार दी? सच्चे दीपकों को, ज्ञानी तो आत्माओं को, योगी तो आत्माओं को, जागती ज्योत आत्माओं को, दिव्य गुण स्वरूप आत्माओं को, निरंतर सेवाधारी आत्माओं को, श्रेष्ठ कल्याणकारी आत्माओं को। आज बाप दादा ने किन बच्चों को याद प्यार दी? सच्चे दीपकों को, ज्ञानी तो आत्माओं को, योगी तो आत्माओं को, जागती ज्योत आत्माओं को, दिव्य गुण स्वरूप आत्माओं को, निरंतर सेवाधारी आत्माओं को, श्रेष्ठ विश्व कल्याणकारी आत्माओं को, चारों सब्जेक्ट्स को साथ साथ जीवन में लाने वालों को, स्वयं प्रकाश स्वरूप बन अनेकों का अंधकार मिटाने वालों को, सर्व सब्जेक्ट्स में नंबर वन के लक्ष्य को लक्षण में लाने वालों को। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। Godly student life is the best life. और हम गॉडली स्टूडेंट्स को शिव बाबा ने सत शिक्षक रूप में चार सब्जेक्ट्स दिए हैं पढ़ने के लिए, ज्ञान, योग, धारणा और सेवा। हमें इन चारों ही सब्जेक्ट्स पर अटेंशन देना है और इन्हें स्वरूप में लाकर नंबर वन बनने का अधिकार प्राप्त करना है। ओम शांति।